पंजाब विधानसभा चुनाव में कॉंग्रिस का सीएम चेहरा कौन होगा? इस राज से परदा हटके हैं। कॉंग्रिस ने मौझूदा सीएम चरंजीत सिंग चन्नी को ही अगले विधानसभा चुनाव के लिए पंजाब में सीएम चेहरा घोशित किया है। इसका अधिकारिक एलान राहूल गांधी ने रविवार को लुधियाने में आयोजित रैले में किया, लुधियाना में अपने संबोधन में राहूल गांधी ने कहा कि चन्नी जी गरीब घर के बेटे हैं वो गरीवी को समझते हैं और गरीवी से निकले हैं उनके खून में पंजाब है सिद्धू जी के भी खून में पंजाब है काट कर देख सकते हैं इनके खून में पंजाब दिखेगा चन्नी जी के अंदर एहंकार नहीं है बाईयों और बेनों पंजाब के युवाओ प्रेस के मित्रों आप सब का आज यहाँ बहुत-बहुत स्वागत नमस्कार पिछली मीटिंग में आपने पंजाब की जंता ने हमारे कार्यकर्टाओं ने नेताओं ने मुझे एक बहुत मुश्किल काम दे दिया जाकर जी ने अपने भाशन में कहा कि ये हीरे हैं कॉंग्रेस पार्टी के जो नेता हैं वो हीरे हैं और बहुत गहरी बात की है नों 2004 से अब मैं राजनेती में हूँ थोड़ा सा experience थोड़ी सी समझ राजनेती के बारे में मुझमें है भाई और बहनों राजनेतिक नेता दस-पंदरा दिन में पैदा नहीं होता है राजनेतिक जो नेता होता है जो सच्चा नेता होता है वो मीडिया के टेलिविजन पर डिबेट्स में नहीं त्यार होता है